आज MADHYA PRADESH में कांग्रेस के सीनियर नेता KAMALNATH मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। साथ ही दिल्ली हाईकोर्ट में सीबीआई कांग्रेस के नेता sajjan kumar के एक्विटल के खिलाफ, जो उन्नीस सौ चौरासी दंगे में उनको एक्विटल हुआ था लोअर कोर्ट द्वारा, उसके खिलाफ भी याचिका दायर कर रही है। यहाँ पर हम हैं तिलक विहार में, और तिलक विहार में आप देख रहे हैं तमाम जो उन्नीस सौ चौरासी के सिख दंगा पीड़ित हैं वो यहाँ पर अनशन पर बैठे हैं, अनिश्चितकालीन अनशन पर। यहाँ पर सिख दंगा पीड़ितों के साथ BJP के प्रवक्ता भी हैं और ये सब लोग यही डिमांड कर रहे हैं कि आखिर जब कांग्रेस सत्ता में आई, मनमोहन सिंह को प्रधानमंत्री बनाया और उनसे माफी भी मांगी जब देश के सामने, तो फिर आखिर जो दागदार नेता हैं जिनके ऊपर चौरासी दंगों के दाग हैं, आखिर उनको मुख्यमंत्री कैसे बनाया जा रहा है। हमारे साथ तमाम सिख दंगा पीड़ित हैं यहाँ पर, उनसे बात करते हैं। पहले आप बताइए साहब, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम वजीर सिंह खालसा है। 84 राइट विक्टिम नानावती कमीशन में भी हमने एफिडेविट फाइन किया था, लेकिन आज तक 35-34 साल हो गए दंगा पीड़ितों को कोई इंसाफ मिलने का सवाल ही नहीं, क्योंकि, अ, अब अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी, जब भी हमें इंसाफ नहीं मिला। sajjan kumar सरेआम कत्लेआम कराता है इतने सिखों का, 10,000 के करीब सिखों का कत्लेआम हुआ, और जगदीश जैसे टाइटलर को, और ये KAMALNATH जो, अ, KAMALNATH जी हैं, इनको मुख्यमंत्री बना, बना रहे हैं, और एक सिखों के और विडों को जो जख्मों पे नमक कुरेदने वाली बात है, ऐसे व्यक्ति को राहुल गांधी को चाहिए ऐसे व्यक्ति को मुख्यमंत्री ना बनाए।
देखिए, KAMALNATH, आपको ध्यान होगा कि पंजाब चुनाव के इन्हें प्रभारी कांग्रेस ने बनाया था और वहां पे खुद कैप्टन अमरिंदर सिंह और कांग्रेस ने इसका विरोध किया था कि भैया अगर ये चौरासी के अंदर ये दोषी है, अगर इसको आप बनाओगे तो पंजाब में वोट नहीं मिलेंगे। तो आपको ध्यान होगा एक हफ्ते के अंदर उनको हटा दिया गया था। एक तरह से कांग्रेस भी एक्सेप्ट करती है कि KAMALNATH दोषी है, रंगनाथ मिश्र रिपोर्ट में उनका नाम आया। और आपको ध्यान होगा कि एक न्यूज रिपोर्टर जो इंडियन एक्सप्रेस उस समय संजय सूरी कवर करते थे, उन्होंने इनके खिलाफ गवाही दी। तो आज फिर जब पंजाब में आपने सिखों के वोट ले लिए, जब मनमोहन सिंह ने उस समय माफी मांगी कि हमें वोट चाहिए सिखों के, तो आज फिर से KAMALNATH को एक इनाम देके ये एक तरह से सिखों के जख्मों पर नमक कुरेदने का काम कर रहे हैं। उस समय राजीव गांधी ने कहा था कि जिस कांग्रेस नेता की कॉन्स्टिट्यूएंसी में, जिस कांग्रेस नेता के इलाके में सबसे ज्यादा सिख मरेंगे उसको इनाम दिया जाएगा। राहुल गांधी राजीव गांधी को इस बात को पूरा कर रहे हैं।
यहाँ पर आप बैनर पोस्टर देख रहे हैं, साथ ही तमाम सिख दंगा पीड़ित भी देख रहे हैं। ये सब लोग आज बैठे हैं, बहुत क्रूशल दिन है, KAMALNATH की ताजपोशी भी है आज। साथ ही सीबीआई दोबारा से sajjan kumar के खिलाफ हाई कोर्ट में याचिका दायर कर रही है।
दिल्ली तक के वीडियोस को देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएँ।